So now we will learn how we can tap students' feelings and offer examples. Uh, teach your child about feelings. देखिए, हम ये चाहते हैं कि बच्चे के अंदर कुदरती तौर पर एक सेंस पैदा हो जाए अच्छाई और बुराई के बारे में, और वो नेकी के काम करे और बुराइयों से मना हो। सो हम क्या करेंगे, we will use feeling words in everyday conversations. हम रोज़ के रोज़ जो बातचीत बच्चों से कर रहे हैं उसमें फीलिंग्स की बात करेंगे। ये तो बहुत अच्छा है, ये मुझे पसंद है, ये तो बड़ी ज़बरदस्त बात है, इस पे तो अल्लाह ताला खुश होता है। और हमें ऐसी बातें उसके साथ करनी चाहिए जहाँ वो हल्का कॉन्सेप्ट ले कि चीज़ें मुख्तलिफ होती हैं, कुछ बुरी होती हैं और कुछ अच्छी होती हैं। So label child's emotions by saying things like it looks like you feel angry right now. बच्चे को बताएं कि भाई आप नाराज़ लग रहे हैं, आप खुश लग रहे हैं, आपको तो बड़ा इनाम मिला है, आप तो बड़े ज़बरदस्त हैं। फीलिंग्स पे बात करें ताकि उन फीलिंग्स को बाद में वो टैप करे, उसको पता चले कि फीलिंग्स कोई चीज़ होते हैं और इनका असर दिया भी जाता है और लिया भी जाता है। सो, इसी वजह से हम उनको एम्पैथी भी टीच कर सकते हैं। At start a child may not fully grasp the concept of empathy. जैसे मैंने अर्ज़ किया, शुरू में छोटे बच्चे होते हैं ना, टॉडलर, अभी उनको जो वो सेल्फ सेंटर्ड होते हैं, जो उनको खुद को अच्छा लगता है वो कहते हैं बस सबको पता होना चाहिए कि यही चीज़ ठीक है। और ये कि हम हैरान हैं कि दूसरे लोग हमारी तरह क्यों नहीं सोच रहे, ये सारे टॉयज़ मेरे हैं और हर टॉय पे मेरा हक है और मैं किसी को नहीं देने वाला, या मैं किसी के साथ मिलके नहीं खेलने वाला, या सारा फूड जो मेरे सामने पड़ा है सब मेरा है, मैं इसको पानी में डालूँ, मैं इसको ख़राब करूँ, मैं ज़मीन पे फेंकूँ, I can do it. तो ये जो चीज़ें हैं इसके ऊपर हमें काम करना है और हमने उनको बताना है कि एम्पैथी जो है वो क्या है, यानी जब आप गलत बात करते हैं तो दूसरों पे उसका क्या असर पड़ता है। लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ती, हमने बताया था कि टॉडलर्स अभी इस काबिल नहीं, लेकिन जब बच्चा चार से पाँच साल की उम्र में आता है तो वो दूसरों के फीलिंग्स को भी समझने की कोशिश करता है, पर ट्रेनिंग हम तभी से शुरू करेंगे। So teach it slowly by asking different questions of feelings. तो हमने उनके फीलिंग्स के बारे में कि मतलब जो आप कर रहे हैं कि आप, आपको अच्छा लग रहा है, आप क्या फील कर रहे हो, आ, आपने ठीक काम किया है, इससे क्या होगा, इसका क्या फ़ायदा है या इसका क्या नुकसान है, तो हम इस तरह से बात करेंगे। फिर ये कि हम उनको खुद एग्जाम्पल्स ऑफर करेंगे। जैसे child will learn a lot more what others do rather than what others say. तो जैसे मैंने अर्ज़ किया, बच्चों की आदत है इमिटेशन, उनका काम है तकलीद करना। पिछले दिनों मैंने देखा कि एक घर में बुज़ुर्ग खातून थी और एक छोटी बच्ची जो थी वो वो लकड़ी के सहारे चल रही थी, तो उसने फ़ौरन इर्द गिर्द लकड़ी ढूंढी और उसने उसी तरह चलना शुरू किया, हालांकि किसी ने उसको नहीं बताया कि ये अच्छा है या बुरा है। तो इमिटेशन बच्चों की घुट्टी में पड़ी है, इंस्टिंक्ट है उनकी। तो हम बजाय उनको कहने के क्या अच्छा है क्या बुरा है, क्यों करना चाहिए क्यों नहीं करना चाहिए, इससे क्या फ़र्क पड़ता है, बहुत बेहतर है कि जब आप बात कर रहे हों तो आप वो करके भी दिखाएं और आप एक रोल मॉडल के तौर पर सामने आएँ। मसलन अगर आप फ़र्श के ऊपर से आ, कोई कूड़ा करकट या चिप्स का पैकेट जो है उठा के डस्टबिन में रखेंगे तो अगले ही लम्हे आपका बच्चा भी कुछ ना कुछ उठा के जो इस तरह की गलत चीज़ पड़ी है उसको डस्टबिन में डालने की कोशिश करेगा। अगर आप किसी के सामने खाना ला के पेश कर रहे हैं तो बच्चे को भी बहुत दिल कर रहा होगा कि मैं भी इसी तरह एक ट्रे पकड़ के किसी बड़े के सामने ला के पेश करूं और बताऊं कि मैं भी आपके लिए खाना लेके आया। सो मॉडल गुड मॉरल्स, जो चीज़ हम चाहते हैं कि ये अच्छी हमारे बच्चे के अंदर पैदा हो, सबसे पहले हमें खुद मॉडल करनी है। प्रैक्टिकल व्हाट वी प्रीच, जो हम बता रहे हैं ना वो हमें पहले खुद करने की ज़रूरत है। So role model for honesty, अगर हम चाहते हैं हमारा बच्चा ईमानदार हो तो हमें भी उसके साथ ईमानदारी करनी है। कैसे? किसी चीज़ का वादा करेंगे तो तोड़ेंगे नहीं या करेंगे ही नहीं, या पहले से बताएंगे कि बेटा इस चीज़ का वादा हम नहीं कर सकते, ताकि उसको अंदाज़ा हो कि वादा एक बड़ी स्ट्रिक्ट चीज़ होती है, अगर वो कर ले तो फिर पूरा करते हैं। इसी तरह उसके सामने कोई छोटा सा भी झूठ मत बोलें, झुठाएं नहीं उसको। कोशिश करें कि आप बिल्कुल उसके साथ ऐसा रवैया इख्तियार करें कि जैसा रवैया अगर वो इख्तियार करें तो आपको कोई अफसोस ना हो। देन ऑलवेज स्पीक ट्रू, सच बात करें। सो वॉलंटियर टुगेदर। एक अगला तरीका ये है कि as as long as you accompany a child that preschooler can volunteer and help others in a variety of ways, even simple acts of kindness. अब देखिए, मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रही हूँ डियर स्टूडेंट्स कि जो कुछ भी हम चाह रहे हैं कि हमारे बच्चों में पैदा हो, ना सिर्फ ये कि हम उनको बताएंगे उसकी अहमियत, वो उनको करके दिखाएंगे, और ये नहीं होगा कि हम उनको अलग से कोई रिएक्ट कर रहे हों और वो अलग से करें, उनके साथ मिल के करें। जैसे अगर हम ये चाहते हैं कि हमारा बच्चा चैरिटी शो करे और वो दूसरों का ख्याल करे, तो आप कुछ पैसे या रकम लेकर उसके साथ जाके किसी मुस्तहिक को पकड़ाएं और साथ में बताएं कि देखें अब वो इससे खुश हो रहा है क्योंकि हमने उसकी फूड की या उसके कपड़े की या जो भी उसको ज़रूरत थी वो हमने पूरी की। जैसे आपने कपड़े पहने हुए हैं और आपको अच्छा लगता है कि आपका ड्रेस अच्छा हो, इसी तरह उसका भी दिल चाह रहा है कि उसका ड्रेस अच्छा हो। और ये कि जब कोई बड़ा आपके सामने अपना बड़ा है, आप उसके सामने जाएं और आपने आपने उसका हाथ पकड़ के चूमा है या आपने उनको रिस्पेक्ट दी है, तो बच्चे को भी बताएं कि देखिए हम बड़ों की इज़्ज़त इस तरह से करते हैं, अपनी ग्रैंड मदर या ग्रैंड फादर के साथ इस तरह से पेश आया जाता है। सो आपने उनके साथ रह के, अगर आप वालिदैन हैं या अगर आप प्री स्कूल टीचर हैं, दोनों सूरतों में आपने उनके साथ वो एक्ट करने हैं जो आप चाहते हैं कि उनके अंदर पैदा हों।